Hi student, welcome back to channel JEE QUEST। आज की क्लास में मैं रोटेशन का सबसे ज्यादा डिमांडिंग टॉपिक, बच्चों ने बहुत सारे मैसेज किए थे कि sir instantaneous axis of rotation पे क्लास ले लीजिए, तो आज के क्लास में मैं इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन या Instantaneous Centre of Rotation बोलें उसको मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। यहां मैं चैट को लाइव चैट एक्टिव कर लेता हूं सो दैट आपका क्लास इंटरैक्टिव रहे, ये मेरी पूरी कोशिश होगी। अब अगर आप देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे दिख रहा होगा ये थिंकिंग बूस्टर क्वेश्चन, जो ऑलरेडी इनरोल्ड हैं, जो ऑलरेडी सब्सक्राइब किए हुए हैं चैनल को, उनको पता है कि ये Telegram चैनल पे पोस्ट होता है ये क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं थ्योरेटिकल डेप्थ वाले क्वेश्चन होते हैं, वो आपको jee mains में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। उसके अलावा आपके कंसेप्चुअल मिसकंसेप्शन को दूर करने में बहुत हेल्प करता है। तो फटाफट जो नए हैं वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और इस Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन। इसी को Instantaneous Centre of Rotation भी कहते हैं, क्योंकि इस पॉइंट के अबाउट बॉडी रोटेट करता हुआ दिखता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहां पे अगर आप देखें Instantaneous Centre of Rotation कैसे देखेंगे, सबसे पहले ये समझते हैं। तो Instantaneous Centre of Rotation एक ऐसा पॉइंट होता है, Instantaneous Centre of Rotation body का एक ऐसा पॉइंट होता है जो बॉडी के अंदर भी हो सकता है, बॉडी के बाहर भी हो सकता है। तो जरूरी नहीं है कि ये पॉइंट बॉडी के अंदर ही रहे, तो ये बाहर भी रह सकता है, अंदर भी रह सकता है। लेकिन क्या जरूरी बात है, जो ICR रहेगा या IAR रहेगा, इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन या Instantaneous Centre of Rotation बोलोगे, तो ये जो पॉइंट होगा इसकी velocity हमेशा जरूर जीरो होगी, इंस्टेंटेनियस velocity हमेशा जीरो होगी। ध्यान रखिएगा, मैं ये कतई नहीं कह रहा हूं कि इसका एक्सेलरेशन जीरो होगा। ये एक ऐसा पॉइंट है जिसका velocity जीरो रहेगा, यानी फिक्स्ड पॉइंट की तरह रहेगा, रुका हुआ रहेगा। ठीक है, अब ये पता चल गया कि ये पॉइंट रुका हुआ है और ये कैसा है, इस पॉइंट के अबाउट पूरा बॉडी रोटेट करता हुआ फील होगा। इसका मतलब है इस पॉइंट के अबाउट pure rotation दिखेगा आपको। तो अब बात ये आती है कि ये पॉइंट देखेंगे कैसे सर, ढूंढेंगे कैसे, क्योंकि सबसे जरूरी बात है कि इसको ढूंढेंगे कैसे। तो इसको ढूंढने के लिए मैं आपको तरीका बताता हूं। ये कोई बॉडी है जो रोटेट भी कर रहा है और ट्रांसलेट भी कर रहा है, ठीक है। अब रोटेशन और ट्रांसलेशन के कारण मान लो ये बॉडी पे कोई पॉइंट ए है, इसकी velocity इस तरफ है वी ए, ठीक है। ये कोई पॉइंट बी है, इसकी नेट velocity इस तरफ है। आप क्या करो, इससे परपेंडिकुलर ड्रॉप करो, इसका परपेंडिकुलर और इसका परपेंडिकुलर, ये जहां पे कट करेगा ये पॉइंट कहलाएगा ICR, Instantaneous Centre of Rotation, और यहां से जो एक्सिस पास कर रहा होगा उसको हम बोलेंगे इंस्टेंटेनियस एक्सिस ऑफ रोटेशन।
नेट velocity A point का ध्यान दीजिएगा, मैं वापस से रिपीट कर रहा हूं, आपको क्या करना है, एक बॉडी जो रोटेट कर रहा है और ट्रांसलेट कर रहा है यानी कंबाइंड मोशन हो रहा है, उसमें आप बॉडी का कोई भी दो पॉइंट लें, उसके नेट velocity का डायरेक्शन देख लें, मैग्नीट्यूड देख लें, और उसका परपेंडिकुलर लाइन जहां पे कट करेगा उसको हम ICR बोलेंगे, या वहां से जो एक्सिस पास कर रहा होगा उस एक्सिस को हम IAOR बोलेंगे। ठीक है, अब अगर आप देखें यहाँ पे तो ये, ये जो दोनों, ये जो दोनों ये है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, ये जो दोनों यहाँ सी पॉइंट इसको नाम दे देते हैं, तो इसके साथ जो ट्रायंगल बनाएगा, ये जो इसके साथ ट्रायंगल बनाया, ये एक ट्रायंगल बना और ये एक ट्रायंगल बना, ये दोनों ट्रायंगल जो है सिमिलर ट्रायंगल होगा। वो अभी प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, आप इसको याद रख लें। ये दोनों सिमिलर ट्रायंगल होगा। सिमिलर ट्रायंगल होने का फायदा क्या है, तो अगर ये पॉइंट सी है तो V A upon V A upon A C is equal to V B, ये velocity of B, V B upon B C, right. यानी इस लेंथ का रेशियो इसके साथ और इस लेंथ का रेशियो इसके साथ बराबर होगा। अब अगर आप देखें ये पॉइंट फिक्स हो जाए, ये सिर्फ रोटेट करता हुआ दिखेगा, तो जो नेट velocity होती है वो क्या हो जाएगा, ये ओमेगा ऑफ द बॉडी हो जाएगा। यानी ICR एक ऐसा पॉइंट है जो हमें velocity निकालने में हेल्प करता है, angular velocity पता करने में हेल्प करता है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि this theory is part of kinematics of rotation chapter. ठीक है, तो यहां से आपको यह पता चल गया। अब जैसे मान लो कोई प्योर रोलिंग करता हुआ बॉडी है, प्योर रोलिंग कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, सेंटर ऑफ मास की velocity VCM और angular velocity की वैल्यू VCM बाय आर है, angular velocity की वैल्यू VCM बाय आर है। तो ये वाली वेलो-, ये वाले पॉइंट का नेट velocity क्या हो गया, जीरो हो गया। यानी ICR, ये पॉइंट क्या हो जाएगा, प्योर रोलिंग के केस में ICR की तरह बिहेव करेगा। अब अगर आप देखें यहाँ पे ये वाला पॉइंट लिए, ये आर डिस्टेंस पे है, तो देखो VCM equal to omega R हो गया डायरेक्ट ही, VCM equal to omega R. अब अगर आप देखें इस पॉइंट का, तो इस पॉइंट की velocity क्या होगी, इस पॉइंट की velocity होगी VCM प्लस ओमेगा आर, यानी टू VCM। अब आपको लगेगा सर परपेंडिकुलर ड्रॉ किए तो इधर भी हो सकता है, भाई परपेंडिकुलर कहां कट कर रहा है ये कैसे पता चलेगा? तो उसके साथ मैंने एक और बात आपको बताई थी, क्या बताया था मैंने, यहां पर सिमिलर ट्रायंगल वाला प्रॉपर्टी वैलिड होना चाहिए। तो ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल सिमिलर होगा जब इसको इस तरह से टच करके जा रहा होगा, तो आप देखो वापस से वो वही बैठ जाएगा। लेकिन अगर आपको ऐसे दिक्कत हो रही है निकालने में तो आप ये पॉइंट ले लो ठीक इसके सामने, इधर की velocity ओमेगा आर, इधर की velocity VCM। चूंकि ये दोनों बराबर है तो इसका जो रिजल्टेंट होगा, ये जो ए पॉइंट है इसका resultant V A is root two V C M, और ये एंगल 45 डिग्री होगा। इसका मतलब है इस लाइन का वी ए के परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो वो भी यहां से पास होगा, और ये 45 डिग्री तो ये भी 45 degree. By this way you can easily calculate ये रूट टू आर हो गया, root two R into V C M, right. तो इस तरह से आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। तो आप देखें यहाँ पर अगर आपको ओमेगा निकालना रहता तो आप आसानी से लिख सकते थे root two V C M divided by root two R, root two root two cut जाएगा तो V C M by R, omega वही आया। तो इस तरह से आप आई सी आर चूज कर सकते हैं। अब एक और प्रॉपर्टी इसके अंदर मैं बताता हूं आपको जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बहुत सारे बच्चे पूरा पढ़ लेते हैं लेकिन इस प्रॉपर्टी को अगर पूछ दे कोई पलट के तो बता नहीं पाते हैं। मान लो ये कोई बॉडी है जो प्योर रोलिंग कर रहा है, ये बॉडी है जो प्योर रोलिंग कर रहा है, प्योर रोलिंग कर रहा है, इसका मतलब क्या है, omega VCM by R हो गया, यानी ये वाला पॉइंट का velocity क्या हो गया बच्चे, ये वाले पॉइंट का velocity जीरो हो गया। अब आपको अगर पूछ रहे कि यहां पर कोई, यहां पर कोई पॉइंट है पी, यहां पर कोई पॉइंट है पी, जो डिस्टेंस यहां से आ रही है, वीपी नेट बताओ, वीपी नेट बताओ। मैंने अपनी क्लास में भी देखा है बच्चे कैलकुलेट करने लग जाते हैं, यहाँ एंगल निकालने में लग जाएंगे, ट्रायंगल बनाने लगेंगे। अरे क्यों इतना करना जब हमें पता है कि ये आईसीआर है और इससे ये आर डिस्टेंस पे है, तो इस पॉइंट की नेट velocity ठीक इसके परपेंडिकुलर होगी और कितनी होगी बच्चे, तो यहाँ पर की velocity ओमेगा इंटू आर होगी, VP equal to omega into R, यानी इज इक्वल टू वीसीएम। यानी अगर आप ध्यान से देखो तो ये वाला जो पॉइंट है, अगर आप ध्यान से देखो तो ये वाला जो पॉइंट है, इस पे अगर हम यहाँ पे एक सेमी सर्कल ऐसा ड्रॉ करते, सेमी सर्कुलर आर्क जिसका रेडियस आर है, तो ये सारे पॉइंट बॉडी के अंदर होते, ये सारे पॉइंट बॉडी के अंदर होते। इन पॉइंट्स की जो नेट velocity होगी वो कितनी होगी, नेट velocity, क्योंकि ये, ये डिस्टेंस आर है, हर एक का डिस्टेंस आर है, तो नेट velocity क्या होगी, हर एक पॉइंट की नेट velocity ओमेगा आर होगी। और ये प्रॉपर्टी काफी सारे बच्चे गलत कर देते हैं, अगर पता नहीं है, ध्यान नहीं देते तो गलती करते हैं, तो इस बात का ध्यान देना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये हो गया। अभी जो हमने सीखा ये काइनेमेटिक्स का पार्ट है। अब आईसीआर का जो फायदा है वो kinetic energy लिखने में बहुत फायदा है। तो आइए सीखते हैं कि वो फायदा उठाया कैसे जाए, इस थ्योरी का बेनिफिट कैसे लिया जाए। तो आप देखिए, मान लो ये कोई बॉडी है, मान लेते हैं ये कोई बॉडी है। मुझे पता है कई सारे बच्चे बोलते हैं नहीं सर ये आलू हो गया, ये बॉडी नहीं हुआ, तो प्लीज तुम आलू ही मान लो, रिजिड बॉडी है आलू भी। तो ये आलू है, पोटैटो जिसको बोलेंगे, अंग्रेज लोग पोटैटो बोलेंगे। तो अगर आप देखें इसका सेंटर ऑफ मास मान लो ये सेंटर ऑफ मास है, सेंटर ऑफ मास की velocity वीसीएम है।
और इसका आईसीआर जो है वो यहाँ पर है। लेट से आईसीआर यहाँ पे, लेट से आईसीआर यहाँ पे, इंस्टेंटेनियस Centre of Rotation यानी velocity जीरो। एक और बात मैं यहाँ पे करना चाहूंगा, ये ओमेगा इधर है, इसकी velocity जीरो है, इसकी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी इस समय जीरो है, लेकिन एक एक्सेलरेशन है जो सेंटर ऑफ मास की तरफ है, ओमेगा स्क्वायर आर। इसलिए आप ये नहीं कहेंगे कि आईसीआर एक ऐसा पॉइंट है जिसका एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, नहीं, ये नहीं कह सकते आप, क्योंकि आपको दिख रहा है कि इस पॉइंट को एक्सेलरेशन हो सकता है। ठीक है, तो आईसीआर एक ऐसा पॉइंट है जिसका velocity जरूर जीरो रहेगा, यानी फिक्स पॉइंट की तरह रहेगा। एक्सेलरेशन होगा भी तो सेंटर ऑफ मास से ही पास कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका टॉर्क आएगा ही नहीं। तो अब अगर आपको इसका kinetic energy लिखने बोल दे बेटा, लेट से ये ओमेगा है, kinetic energy लिखने अगर कोई बोले तो कैसे लिखोगे? ऑब्वियस है, लिखेंगे तो पेन से ही। लॉजिक क्या लगाएंगे उसकी बात करते हैं। तो लॉजिक क्या लगाएंगे, तो kinetic energy इक्वल टू हम जानते हैं हाफ एम इंटू वीसीएम का square plus half ICM into omega square. ये सभी लोग जानते हैं और यही लिखते हैं। अब अगर हम आईसीआर की बात करें तो ये डिस्टेंस यहां से यहां तक का डिस्टेंस अगर x है तो VCM equal to omega x होगा, VCM equal to omega x होगा। तो आप देखो वीसीएम को रिप्लेस कर लो ओमेगा एक्स से, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, हाफ एम वीसीएम को ओमेगा एक्स से करेंगे तो omega square x square plus half ICM into omega square. अब यहां से हाफ ओमेगा स्क्वायर बाहर लो, हाफ ओमेगा स्क्वायर बाहर लो, हाफ ओमेगा स्क्वायर बाहर ले लोगे तो ये क्या हो जाएगा, M x square plus ICM. अब आपको दिख रहा है कि ICM plus M x square करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, moment of inertia about ICR, यानी ये क्या हो गया, kinetic energy equal to, kinetic energy equal to half into ICR into omega square, क्योंकि इस, इस एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो ICM plus M x square होगा जो यहां पर है। तो ये हो गया moment of inertia about ICR into omega square, यानी ये कैसा आ गया, ये फिक्स्ड एक्सिस रोटेशन की तरह आ गया। जब सिर्फ रोटेशन होता था फिक्स्ड एक्सिस रोटेशन तो आप क्या लिखते थे, moment of inertia about hinge into omega square divided by two. Same वही चीज यहां फॉलो होता है। तो कल को आपको कहीं भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो kinetic energy लिखने में बहुत ही आसानी होगी। ठीक है, चलिए अब इसका एप्लीकेशन देखते हैं। ये तो मैं बता दिया, आप मान लोगे, लेकिन जब तक आप उसका एप्लीकेशन देखोगे नहीं मानोगे कैसे। तो चलिए एप्लीकेशन देखते हैं। ठीक है, तो यहां देखिए मान लो कि एक रॉड है, ये एक रॉड है, वर्टिकल रॉड है, ये एक वर्टिकल रॉड है, ये टेढ़ा बन गया, सीधा कर देते हैं, नहीं तो कोई बोलेंगे सर रॉड टेढ़ा है, रॉड टेढ़ा है, पहले से ही टेढ़ा है। तो ये, ये वर्टिकल रॉड बन गया, ये वर्टिकल रॉड बन गया और ये स्मूथ सरफेस है, टच कर दिया। टच करते ही क्या होगा, टच करते ही ये सर से स्लाइड करने लग जाएगा। अब जब स्लाइड करेगा तो इसके ऊपर फोर्स क्या क्या लग रहा होगा, एक नॉर्मल रिएक्शन लग रहा होगा अपवर्ड डायरेक्शन में, नॉर्मल रिएक्शन अपवर्ड डायरेक्शन में, ग्रेविटी का फोर्स लग रहा होगा downward direction. This is only two force acting on the rod. इसका मतलब है सेंटर ऑफ मास पे कोई भी फोर्स एक्स एक्सिस के अलोंग एक्ट नहीं कर रहा है ऑन सेंटर ऑफ मास, यानी centre of mass will move vertically, यानी यहां से आप कहोगे COM will move vertically downward, right, COM will move vertically downward. अब अगर COM vertically डाउनवर्ड मूव कर रहा है तो किसी थीटा एंगल पे आपसे पूछ रहे कि भाई ओमेगा निकालो, तो क्या करोगे आप, आप फटाफट इसको ड्रॉ करोगे ऐसे। ये हो गया सेंटर ऑफ मास, पहले सेंटर ऑफ मास कहीं यहां था, अब सेंटर ऑफ मास यहां आ गया। लेट से ये थीटा एंगल है, ठीक है, लेट से ये थीटा एंगल है, ध्यान दीजिएगा यहां पे इस एंड की velocity लेट से वी ए मानते हैं, इस एंड की velocity लेट से वी ए मानते हैं। ये लेंथ क्या होगा बच्चे, ये लेंथ होगा एल बाई टू। तो अब अगर आप देखो सेंटर ऑफ मास की velocity ठीक वर्टिकली डाउनवर्ड होगी, क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस पे कोई फोर्स नहीं है, वर्टिकली डाउनवर्ड फोर्स लगेगा तो सेंटर ऑफ मास को एक्सेलरेशन भी वर्टिकली डाउनवर्ड है तो velocity भी वर्टिकली डाउनवर्ड ही रहेगा। तो इसका मतलब ये velocity इधर, ये velocity इधर, इन दोनों velocity का परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, इन दोनों velocity का परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, तो ये निकल गया, ये क्या हो गया आई ए ओ आर या आई सी आर। अब हमें पता चल गया आई सी आर क्या है। अब ये एंगल थीटा है तो यहां एंगल थीटा होगा बेटा, तो यहां से यहां तक का लेंथ हो जाएगा L by two cos theta, और ये परपेंडिकुलर इधर वाला लेंथ हो जाएगा L by two sine theta. अगर अब अगर आप देखो यहां पर लेट से इसका angular velocity ओमेगा है, रॉड ऐसे रोटेट कर रहा है, तो लेट से angular velocity अगर आप ओमेगा मानते हो तो ये angular velocity ओमेगा है रॉड का, ठीक है। यानी आईसीआर एक ऐसा पॉइंट है जो बॉडी के बाहर रहते हुए भी बॉडी का ओमेगा बताता है, यही तो फायदा है आईसीआर का, क्योंकि आपको पता है कि बॉडी पर पॉइंट रहेगा तो वो बॉडी का ओमेगा बताएगा, लेकिन आईसीआर एक ऐसा पॉइंट है जो बॉडी के बाहर भी रह के बॉडी का ही ओमेगा बताता है। तो सोचो बाहर भी रह के वो अंदर मदद करता है, इतना बड़ा चीटिंग कराने वाला एजेंट है ये। तो बाहर देख, जैसे चीटिंग कैसे कराते हैं, बाहर बैठा है और वो ब्लूटूथ पे तुम्हें भेज रहा है आंसर, वैसे ही आईसीआर एक ऐसा पॉइंट है जो बैठा तो बाहर है लेकिन बाकी चीजों में हेल्प करता है हमें। तो चलिए अब देखते हैं, थैंक यू बर्थडे विश के लिए, ठीक है। हाँ नहीं तो बोलेगा, बोलते हैं चैट तो देखेंगे और चैट देखते नहीं है, ठीक है। चलो यहाँ देखते हैं। अब देखो यहाँ पे अगर आपसे पूछा होता कि इस मोमेंट पे ओमेगा बताओ, तो पहले, पहले कहाँ था सेंटर ऑफ मास, पहले यहाँ पर था। तो भाई हम क्या करेंगे, ये, ये सारा सरफेस स्मूथ था, यहाँ पे कोई फ्रिक्शन तो है नहीं, तो हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा लेंगे। भाई टोटल एनर्जी आप क्या करोगे, work done due to gravity equal to change in kinetic energy. Work done due to gravity कितना है, एम जी इंटू, ध्यान दीजिएगा work done due to gravity, तो work done due to gravity यही हो जाएगा। तो ये, ये वाला लेंथ क्या होगा, L by two sine theta, तो M G into L by two one minus sine theta, this is work done due to gravity equal to change in kinetic energy. Initial kinetic energy क्या है बच्चे, इनिशियल kinetic energy जीरो, बाद की kinetic energy इस समय। आप कैसे लिखेंगे, लिखेंगे तो पेन से ही। लॉजिक क्या लगाएंगे, तो लॉजिक ये लगाएंगे कि ये रोटेट कर रहा है और इस, इसके अबाउट हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया देख लें। अब इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे दिखेगा, तो इसके अबाउट परपेंडिकुलर टू प्लेन कितना होता है, M L square by twelve. तो यहां क्या लिखोगे, M L square by twelve plus इससे इस एक्सिस, यहां दोनों एक्सिस ऐसे जा रहा है, ध्यान रखिएगा दोनों ही एक्सिस ऐसे है, तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ही हुआ। कई बच्चे क्या करते हैं, नहीं सर ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस नहीं हुआ, ये एंगल पे हुआ, पता चला ऐसे परपेंडिकुलर ले रहा है, ऐसे नहीं लेना है भाई। कोई भी प्लेन के दो परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दो, टेढ़ा मेढ़ा कैसे खींचो, वो परपेंडिकुलर ही होता है। तो ये परपेंडिकुलर लाइन है, तो आप क्या करोगे यहां से M into M into L by two cos theta का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहां से ये आ गया, तो ये इधर वाला टर्म तो जीरो ही है, तो काम खत्म है। अब ये, ये तो आ गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो हाफ इंटू आई इंटू यहां पर आप क्या करोगे, यहां पर ओमेगा स्क्वायर लिखोगे, तो half into I into omega square. बस यहां से देखो सारे क्वांटिटी नोन है, थीटा एंगल पे ओमेगा पूछा है, फटाफट निकाल दोगे, आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। तो जो हमने इस पेज पे सीखा ये कॉन्सेप्ट kinetic energy का, उसका एप्लीकेशन हमने यहां पर कर लिया। आप चाहते तो इसको फोर्स मेथड से भी करेंगे, लेकिन वो क्या हो जाएगा, लंबा हो जाएगा। जब आप इसको फोर्स वर्क डन यहाँ नॉर्मल, यहाँ पे नॉर्मल ऐसे दिखाओगे, ग्रेविटी ऐसे रहेगा, किसी एक पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिख के बहुत लंबा हो जाएगा। तो उससे आसान है एनर्जी कंजर्वेशन लगाए और ICAR का फायदा ले लिए kinetic energy लिखने के लिए। ये हो गया। एक और एप्लीकेशन देखते हैं, एक और एप्लीकेशन देखते हैं सो that हमें क्लैरिटी हो कि इस तरह के क्वेश्चन को करते कैसे हैं सॉल्व। तो एक और एप्लीकेशन अगर देखें, लेट से इस तरह का कोई सरफेस है, लेट से इस तरह का कोई सरफेस है, ठीक है, ये स्मूथ सरफेस है, ये ध्यान दीजिएगा, ये कोई सरफेस है, सब स्मूथ है, म्यू जीरो इसका मतलब स्मूथ, ठीक है, इधर वाला एंगल 60 डिग्री दिया हुआ है। एक रॉड स्लाइड करता करता एक ऐसा मोमेंट पे आया, ये ए और बी दिया हुआ है, ये ओ है। एक रॉड स्लाइड करने के लिए छोड़ दिया गया, एक रॉड था जो स्लाइड करने के लिए छोड़ दिया गया, एक रॉड था जो स्लाइड करने के लिए छोड़ दिया गया। एक ऐसा मोमेंट आया जब रॉड की velocity इधर यू है, दे दिया, बी एंड की velocity यू है, तो आपको बोलेगा velocity ऑफ एंड ए बताओ, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपको पूछ देगा कि भाई angular velocity ऑफ रॉड बताओ। तीसरा क्वेश्चन पूछ देगा कि अगर मास एम है, लेंथ एल है, तो एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ रॉड बताओ। ये तीन क्वेश्चन आपसे इसमें पूछा जा सकता है। तो फटाफट करते हैं इसको सॉल्व। तो आप अगर यहां देखोगे, आप अगर यहां देखोगे किस मोमेंट पे पूछा गया है, ये सब पूछा गया है when, when O A equal to O B. ये कब पूछा गया? जब O A equal to O B है। जिस मोमेंट पे O A equal to O B है उस मोमेंट पे यू दिया हुआ है। ध्यान रखिएगा, जिस मोमेंट पे O A equal to O B है उस मोमेंट पे यू दिया हुआ है। तो अब आप क्या करोगे, इसकी velocity इधर होगी, इसकी velocity इधर, तो इसका परपेंडिकुलर और इसका परपेंडिकुलर यहां पर कट करेगा। तो जहां पे परपेंडिकुलर कट किया बेटा, ये वाला पॉइंट क्या हो गया, ये वाला पॉइंट आईसीआर हो गया। अब चूंकि O A equal to O B है, यानी ये लेंथ इक्वल टू ये लेंथ है, तो इसके सामने का भी एंगल बराबर होगा। और ये एक्सटीरियर एंगल है, exterior angle is summation of interior angle, यानी ये 30 हो जाएगा, ये 30 हो जाएगा। तो चूंकि ये पूरा 90 डिग्री है तो ये वाला एंगल 60, ये वाला भी एंगल 60, क्योंकि ये भी 90 डिग्री, भाई परपेंडिकुलर ही तो कट करा रहे हैं। तो यानी अब अगर आप देखो तो आप क्या लिखोगे, u अपॉन एल, क्योंकि ये 60 ये 60 तो ये भी 60, तो ये भी एल हो गया, ये भी एल हो गया, तो u upon L equal to V A upon L is equal to omega, यानी यहां से omega equal to U by L हो गया and V A equal to V हो गया, V A equal to U हो गया, sorry V A equal to U हो गया। तो देखो कितनी आसानी से ये दो पार्ट आप निकाल लिए, ये दो पार्ट तो फटाफट सॉल्व हो गया, कुछ करना ही नहीं पड़ा, एकदम आसानी से। अब आपको पूछेगा कि भाई आप एंगुलर एक्सेलरेशन ऑफ रॉड बताओ, तो आप देखो आईसीआर एक ऐसा पॉइंट है जिसका velocity जीरो है, यानी फिक्स पॉइंट की तरह हो गया, और एक्सेलरेशन जो है वो सेंटर ऑफ मास की तरफ ही हमेशा रहेगा। तो सेंटर ऑफ मास ये क्या होगा, परपेंडिकुलर रहेगा, यहाँ पे ग्रेविटी एमजी नीचे, क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, सेंटर को मिलाओगे इक्विलेटरल ट्रायंगल का तो परपेंडिकुलर होता है। अब अगर आप देखो तो यहाँ पर क्या करोगे आप, इस पॉइंट के अबाउट ये क्या हो जाएगा, root three L by two, तो इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिख लोगे, इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिखोगे तो ये वाला एंगल क्या होगा, ये 30, ये 60, तो ये एंगल 30। तो तुम क्या लिखोगे, M G into root three L by two, M G into root three L by two into sine thirty is equal to I about I C R into alpha.
अब देखो आई अबाउट आईसीआर कैसे लिखोगे, तो M L square by twelve plus M into this, यानी आई अबाउट आईसीआर निकालना रहा तो M L square by twelve plus M into root three L by two का होल स्क्वायर। इस तरह से आई अबाउट आईसीआर निकल गया। यहाँ पे पुट कर दोगे तो अल्फा ऑफ द रॉड निकल जाएगा। kinetic energy ऑफ रॉड लिखना हो तो जैसे पीछे किए थे वैसे ही यहाँ भी कर लोगे, half into I about ICR into omega square, kinetic energy of rod निकल जाएगा। तो इस तरह से आप Instantaneous Centre of Rotation को यूज करके इस तरह के कोई भी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि अगर इसको फोर्स मेथड से सॉल्व करने जाते तो यहाँ पर एक नॉर्मल एक्ट करता है एन वन, यहाँ एक नॉर्मल एक्ट करता है एन टू और एम जी, तीन फोर्स होते। फिर अब दो फोर्स वेरिएबल हैं इसमें N one N two, equations बढ़ जाते और आपको सॉल्व करने में बहुत देर लगता। यानी आईसीआर एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो हमें इन चीज़ों के लिए आसान बनाता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा जरूर। अभी चलते हैं आगे, एक और एग्जाम्पल करते हैं सो that हम कंफर्टेबल हो सकें कि भाई क्या है। मान लो ये एक एल लेंथ का रॉड है, ये एक एल लेंथ का रॉड है, इसकी इस मोमेंट पे velocity टू वी है और इस मोमेंट पे velocity v है। आपसे पूछेगा कि angular velocity ऑफ रॉड बताएँ, आपसे पूछेगा angular velocity ऑफ रॉड बताएँ, ठीक है। तो आपसे पूछेगा angular velocity ऑफ रॉड बताया जाए। तो यहाँ पे अगर आप देखें angular velocity ऑफ रॉड अगर निकालना है तो सबसे पहले हम आईसीआर मान लें, लेट से आईसीआर यहाँ पर है, इससे एक्स डिस्टेंस पे, लेट से आईसीआर एक्स डिस्टेंस पे, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे दोनों का परपेंडिकुलर नीचे कट कराओगे क्योंकि सिमिलर ट्रायंगल बनना चाहिए। आप ऐसा नहीं करिएगा कि सर आईसीआर यहाँ ले लेते हैं, कि यू कैन नॉट टेक, क्योंकि दोनों velocity एक ही तरफ है, तो आप यहाँ पर लोगे तो वो, वो क्या करेगा, वो सिमिलर ट्रायंगल बना ही नहीं पाएगा। इसका मतलब है कि इसका परपेंडिकुलर और इसका परपेंडिकुलर जो लेंगे वो नीचे में कट कराएँगे, तब हम उसको आईसीआर बोलेंगे, क्योंकि तभी ये सिमिलर ट्रायंगल बन पाएगा। यानी अब अगर सिमिलर ट्रायंगल बन गया तो हम क्या करेंगे, two V upon L plus X is equal to V upon X. V से we cut जाएगा तो two X equal to L plus X, यानी एक्स इक्वल टू एल। देखो कितना आसान हो गया, एक्स की वैल्यू एल आ गई। अब आसान हो गया, ओमेगा निकालना है, ओमेगा फटाफट निकल गया, यही रेशियो ओमेगा है, तो आप लिखोगे omega equal to V by X यानी वी बाय एल। ओमेगा निकल गया, ओमेगा ऑफ द रॉड निकल गया, ओमेगा ऑफ द रॉड निकल गया। अगर आपको kinetic energy पूछा होता, मान लो इसमें पूछा होता kinetic energy ऑफ रॉड बताओ, तो आप kinetic energy ऑफ रॉड क्या लिखते हैं, kinetic energy of rod half into moment of inertia about ICR into omega square. Omega V by L निकला हुआ है तो बच्चे यहाँ पे पुट कर देना, half into V by L का whole square into I about ICR. अब आई अबाउट आईसीआर कितना होगा, तो आई अबाउट आईसीआर अगर हम लिखने जाएँ तो M L square by twelve क्योंकि ये सेंटर पे होगा, यहाँ से यहाँ क्या हो गया एल बाई टू, तो M L square by twelve plus M into, क्योंकि टोटल मास यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड होगा, L by two plus L, three L by two का होल स्क्वायर। बस इसको यहाँ पे पुट कर दो तो kinetic energy हो गया। तो इस तरह से देखो आसानी से आप ऐसे कोई भी क्वेश्चन कैसा भी रहे आप सॉल्व कर सकते हैं, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये आधे घंटे की क्लास में मैंने आपको बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट और उसका एप्लीकेशन एकदम मस्त बता दिया है। अब आप इसको प्रैक्टिस कर लेना और आई एम श्योर कि आप में से 99% बच्चे अब इस तरह के क्वेश्चन या इस तरह के कॉन्सेप्ट में गलती नहीं करेंगे। बशर्ते कहीं अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो वापस वीडियो रन करके उसको सुनिए और फिर एप्लीकेशन आप करिए, तो आसानी से आप कर पाएंगे। तो enjoy this concept, enjoy this channel, enjoy my lecture. मिलते हैं इसी तरह के लेक्चर के साथ अगले वीडियो में।